नरेंद्र मोदी जी के सामने INDIA गठबंधन के नेता वो अड़ गए हैं, खड़े हो गए हैं। और अगर सारे इसी तरह से खड़े हो गए, सारे अगर इसी तरह से अड़ गए, तो फिर क्या होगा? 2024 के चुनाव की तस्वीर बदल जाएगी या मोदी जी उतना बड़ा जोखिम नहीं ले सकते हैं और खुद मोदी जी को ही उल्टे अपने कदम हटाने पड़ेंगे, उल्टी गिनती खुद मोदी को ही अपनी शुरू करनी पड़ेगी। सवाल ये है। अब आप कहेंगे कि क्या बड़ी खबर बताने जा रहे हो, तो बड़ी खबर आप सुन लीजिए। पिछले तकरीबन तकरीबन बहत्तर घंटे में INDIA गठबंधन के नेताओं ने एक रोड मैप दिखाया है। विपक्ष के तमाम नेताओं को एक रोड मैप दिखाया है कि देखिए इस रोड मैप पर आ जाइए, यहां पर खड़े हो जाइए और फिर उसके बाद में यहां से मोदी जी पीछे होते चले जाएंगे। हालांकि इस रोड मैप को पकड़ेंगे, इस अगर धुरी को पकड़ेंगे तो इस धुरी में पहला नाम अगर सामने आएगा तो वो rahulgandhi का होगा। लेकिन पिछले बहत्तर घंटे में एक चीज जो एक मॉडल सबसे ज्यादा निकल करके सामने आया है उसको जरा समझिए। ईडी सीबीआई के बुलावे पर जाने से विपक्षी नेताओं ने मना कर दिया है। आज इस घटनाक्रम के अंदर तेजस्वी यादव का नाम भी जुड़ गया और तेजस्वी यादव ने भी पूछताछ के लिए जाने से मना कर दिया है। तेजस्वी यादव भी नहीं जा रहे हैं और तेजस्वी यादव तो नरेंद्र मोदी जी को बहुत बड़ा होलसेलर बता रहे हैं, बहुत बड़ा डिस्ट्रीब्यूटर बता रहे हैं। अब किस चीज का मोदी सी मोदी जी जो है वो होलसेल का काम करते हैं, किस चीज का मोदी जी डिस्ट्रीब्यूटर हैं, आगे मैं तेजस्वी जी की जुबानी आपको सुनाऊंगा। लेकिन जरा समझिए, सोचिए कि पिछले तकरीबन तकरीबन बहत्तर घंटे में सातवीं बार सम्मन गया हेमंत सोरेन को, लेकिन हेमंत सोरेन ने मना कर दिया। सम्मन गया अरविंद केजरीवाल को और अरविंद केजरीवाल की तरफ से मना कर दिया गया। तीसरी बार सम्मन को अरविंद केजरीवाल ने वापसी लौटा दिया और अब बुलावा भेजा गया तेजस्वी यादव को, तेजस्वी यादव ने भी मना कर दिया, वापस भेज दिया। तो विपक्ष के तमाम नेता अगर इसी तरह से डट गए, खड़े हो गए, तो फिर ये जो ईडी सीबीआई इसके जरिए इधर से उधर, उधर से इधर जो कूद रहे हैं नेता, जिनके बारे में मोदी जी कहते हैं नेचुरली करप्ट पार्टी, और फिर वही नेचुरली करप्ट पार्टी से भतीजे को गोदी में लेकर के सरकार बनवा देते हैं। तो अगर यही सब कुछ चलता रहा, यही सब कुछ चलता रहा तो मोदी जी के पाले में कौन आएगा? फिर मोदी जी के सब सामने खड़े हो जाएंगे। और अगर सब मोदी जी के सामने खड़े हो गए तो फिर आज जिस तरह से तस्वीर देखने को मिली है वो तस्वीर फिर INDIA गठबंधन के नेताओं को अपने आप में बहुत बड़ा और एक तरह से गठबंधन जिस चीज को लेकर के बना था वो टूटने की बजाय मजबूत हो जाएगी। क्योंकि अभी तक ये सवाल थे कि ये गठबंधन कितने दिन चलेगा, इसमें से कौन नेता टूट करके वापस चले जाएंगे, लेकिन इस गठबंधन से कोई टूट करके गया नहीं। जो आया तो नया आया, लेकिन टूट करके नहीं गया। शुरुआत में 15-16 पार्टियों से शुरुआत हुई थी और अब 28 पार्टियां इस गठबंधन का हिस्सा है। लेकिन याद करिए सबसे पहले इस धुरी के अंदर rahulgandhi का नाम। rahulgandhi, ये ईडी सीबीआई का तो जो सिकंजा अभी जो टाइट होता हुआ जा रहा है, सम्मन पर सम्मन, सम्मन पर सम्मन, सम्मन पर सम्मन जो भेजे जा रहे हैं, इससे पहले rahulgandhi ने तेईस मार्च को, तेईस मार्च को उन्होंने मना कर दिया साफ तौर पर कि मोदी सरनेम मामले में माफी नहीं मांगूंगा। अड़ गए, डट गए, खड़े हो गए, संसद से सदस्यता चली गई, दो साल की सजा का ऐलान हो गया और उधर झटके के साथ में सदस्यता चली गई। लेकिन उसके बावजूद सुप्रीम कोर्ट में जाकर भी rahulgandhi माफी मांगने को तैयार नहीं हुए। बंगला चला गया, वो भी घंटों के हिसाब से बंगला चला गया, मिनटों के हिसाब से सदस्यता गई और घंटों के हिसाब से बंगला चला गया। बुलेट ट्रेन की स्पीड के ज्यादा रफ्तार से जो है वो फैसला हुआ और उसके बाद में सब कुछ होता हुआ चला गया। अब जरा आइए rahulgandhi के उस बात पर कि डरो मत। rahulgandhi ने जो इस बात को कहा तो ऐसा लगता है कि फिर उसके बाद में एक पैटर्न लोगों ने पकड़ लिया, एक पैटर्न पकड़ लिया नेताओं ने। और अब पहले हेमंत सोरेन कम जिक्र रहता है, media सुर्खियों में कम रहते हैं, झारखंड जैसे राज्य की वैसे भी सुर्खियां कम बनती है media के अंदर, लेकिन हेमंत सोरेन एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, पांच नहीं, सातवें सम्मन पर भी मना कर गए, सातवें सम्मन पर भी नहीं आया। और हेमंत सोरेन ने दूसरी तरफ अपनी पत्नी की दावेदारी पुख्ता कर दी, अपने विधायक से इस्तीफा दिलवाया, विधायक से इस्तीफा दिलवा करके पत्नी की दावेदारी पुख्ता कर दी और बता दिया कि डाल दो जेल में, पत्नी जो है वो कुर्सी पर बैठ जाएंगी। पत्नी भी पढ़ी लिखी है, ऐसा नहीं कि चलिए जो है वो जबरदस्ती किसी को बैठाया जा रहा है, मोटिवेशनल स्पीकर है वो। तो पत्नी के लिए रास्ता जो है वो हेमंत सोरेन ने बना दिया। और हेमंत सोरेन ने कहा कि आप जेल डालना चाहते हैं डालिए, मैं तैयार हूं, लेकिन BJP के साथ नहीं जाऊंगा। दरअसल बताया यह जाता है, अंदर खाने की खबर यह है कि हेमंत सोरेन के साथ यह फैसला किया गया कि आप BJP के साथ में 50-50 की सरकार चलाइए। अभी जब तक विधानसभा चुनाव का समय है तब तक, अभी से लेकर के तब तक 50% यानी आधा समय आप जो है मुख्यमंत्री और आधा समय BJP का मुख्यमंत्री। लेकिन हेमंत सोरेन अपनी लाइन कैसे छोड़ देते? क्योंकि congress वहां पर जो सहयोगी पार्टनर है वो किसी तरह से कोई परेशानी खड़ी कर नहीं रही है हेमंत सोरेन के लिए। हेमंत सोरेन वहां पर आराम से अपनी सरकार चला रहे हैं, मुख्यमंत्री हैं। अब जब कोई दिक्कत नहीं है घर के अंदर और दूसरा आदमी आए और वो कहे कि ये घर भी तुम्हारा रहेगा लेकिन आधे आधे दिनों के लिए रहेगा, जब जो आदमी अपने घर में अपनी खाट बिछा करके आराम से लेटा हुआ है चारपाई पर और दूसरा आदमी आकर के कहे कि चलो खड़े हो कुर्सी एक खाट पर से, अब ये घर तुम्हारा भी रहेगा और ये घर मेरा भी रहेगा और आधे दिन तुम इसके मालिक और आधे दिन मैं इसका मालिक, तो आदमी क्या करेगा? आदमी लठ लेकर के खड़ा हो जाएगा कि घर मेरा है, घर में मैं रहूंगा, आधे आधे दिन का बंटवारा क्यों? और वही काम ऐसा लगता है कि हेमंत सोरेन की तरफ से किया गया। हेमंत सोरेन एक लकीर खींच दी और उसी लकीर पर फिर खड़े हो गए अरविंद केजरीवाल। लग रहा था कि तीसरी बार अरविंद केजरीवाल को तो कम से कम अब सम्मन के साथ गिरफ्तारी हो ही जाएगी। सुबह सुबह खबरें तैरने लगी कि अरविंद केजरीवाल के घर के चारों तरफ की सिक्योरिटी टाइट कर दी गई है। अरविंद केजरीवाल के घर को चारों तरफ से घेर दिया गया है। कार्यकर्ताओं को, नेताओं को किसी को आने की संभावना नहीं है, किसी को आने का रास्ता नहीं बचा है और अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी तय है, यह कह दिया गया। लेकिन अरविंद केजरीवाल ने भी फिर उसी लाइन पर अपने पग डाल दिए, उसी लाइन पर खड़े हो गए और कहा कि ठीक है, जेल के लिए तैयार है और सरकार जेल से ही चलाएंगे, इस्तीफा नहीं देंगे। तो वहां से मोदी जी को फिर वापसी लौटना पड़ा। अब बिहार में आइए। बिहार में तेजस्वी यादव और लालू प्रसाद यादव, राबड़ी देवी, सबके नाम है और तेजस्वी यादव, उनको बुलावा भेजा गया और आज तेजस्वी यादव की तरफ से, उनके ऑफिस की तरफ से साफ कर दिया गया कि वो भी नहीं जा रहे हैं और उल्टा तेजस्वी यादव चिढ़ाने का काम कर रहे हैं। तेजस्वी यादव कह रहे हैं कि ये डिस्ट्रीब्यूटर हैं, होलसेलर हैं। कौन? नरेंद्र मोदी जी। किसके? झूठ के। सुनिए जरा, बड़े दिलचस्प अंदाज में तेजस्वी यादव ने चुटकी ली है।
केवल भाषण ना देते हैं भाई, अरे भाषण के अलावा और कुछ किए हैं? हजारों लाखों करोड़ रुपया अगर अयोध्या में खर्च हो रहा है तो उससे कितने लोगों की शिक्षा हो जाती, कितने लोगों का चिकित्सा का व्यवस्था हो जाता, कितने लोगों को आप सैलरी दे पाते, नौकरी दे पाते, दे पाते कि नहीं दे पाते? राम को क्या चाहिए, भगवान को क्या चाहिए कि भाई सब लोग खुश रहे, सुखी रहे, संपन्न रहे, यही ना चाहते हैं भाई। तो सुखी संपन्न खुश तो आपको जब नौकरी मिलेगा, शिक्षा की व्यवस्था होगी, चिकित्सा की व्यवस्था होगी, तभी ना हो पाएगा। तो ये लोग तो बनावटी लोग हैं, मोदी जी बनावटी और मिलावटी आदमी है भाई, बात समझना। मोदी जी जो है वो झूठ बोलने के फैक्ट्री है। मोदी जी जो है झूठ बोलने के मैन्युफैक्चरर है। मोदी जी जो है झूठ बोलने के होलसेलर है। मोदी जी जो है झूठ बोलने के डिस्ट्रीब्यूटर है। और गजब भारी मार्केटिंग किया जाता है। बताओ, ये media के लोग,
अब सवाल यह है कि अगर इसी तरह से नेता खड़े होने लग गए, इसी तरह से नेता अगर डट गए और इसी तरह से नेता BJP की पिच पर उतर करके और उन्हीं की किल्लियाँ उखाड़ रहे हैं, उन्हीं की विकेट गिरा रहे हैं, तो फिर BJP के लिए बहुत बड़ी मुश्किल खड़ी हो जाएगी। तेजस्वी यहीं नहीं रुके, तेजस्वी इसके बाद में कहते हैं कि मोदी जी कह रहे हैं कि वो राम को लेकर के आए हैं, अगर राम चाहे तो राम अपना हर जगह मंदिर बनवा लेंगे। ये राम को लाने वाले कौन होते हैं? जबरदस्त तरीके ने, तरीके से तेजस्वी यादव ने नरेंद्र मोदी को घेर लिया। ये भी सुनिए।
भगवान राम को मोदी जी का जरूरत है। भगवान राम चाहते हैं तो अपना नहीं बनवा लेंगे, हर जगह महल नहीं बनवा लेंगे, लेकिन मोदी जी इस हिसाब से दिखा रहे कि राम भगवान को घर दे दिया, महल बनवा दिया, मंदिर बनवा दिया। सब बेकार की बात। श्रद्धा होनी चाहिए, दिल में होनी चाहिए, मन में होनी चाहिए, नियत साफ होनी चाहिए। गलत काम करते रहेंगे, पाप करते रहेंगे और राम राम जपते रहेंगे तो राम आपका कृपा नहीं करेंगे। बात समझने की जरूरत है।
नेकी काम कीजिएगा, भगवान का आशीर्वाद आपके ऊपर रहेगा। इसलिए दंगा फसाद इन सबसे बचने की।
अब अगर इसी तरह से ये चक्र चलता रहा तो मोदी जी की तो जो गाड़ी है उसमें तो कोई नहीं बैठेगा, क्योंकि मोदी जी लगातार वो गाड़ी लेकर के घूम रहे हैं, हॉर्न मारते हैं, हॉर्न मारने के बाद में नेता निकलते हैं, नेताओं को दिखाया जाता है कि देखो पीछे के डब्बे में क्या-क्या रखा है, क्या-क्या हुआ है, क्या-क्या कर सकते हैं। फिर उसके बाद में एक-एक नेता फेरिस्त में आते चले गए। और ये कोई कहने की बात नहीं है, आप खुद बताइए कि नेचुरली करप्ट पार्टी जिसको कहा जाए प्रधानमंत्री के लेवल से, छाती ठोक ठोक करके प्रधानमंत्री जी इस बात को कहें, और वही अजीत पवार को लेने की क्या आवश्यकता थी? आराम से सरकार तो चल ही रही थी, एकनाथ शिंदे और देवेंद्र फडणवीस की सरकार चल ही रही थी, तो अजीत पवार को क्यों लिया गया? क्या यह डर था कि अगर एनसीपी में भी फूट नहीं डाली गई, एनसीपी को भी नहीं तोड़ा गया, तो 48 सीटें हैं महाराष्ट्र की और 48 सीटों पर बहुत भारी नुकसान हो जाएगा। खबरें यह आने लग गई थी कि 10 सीट भी आ जाए तो बहुत बड़ी बात होगी। लेकिन क्या अब जनता उन सारी चीजों को भूल जाएगी? सवाल यह भी है। क्या लोग अब उन सारी बातों को भूल जाएंगे? शरद पवार जो अभी तक गुगली में है, अब शरद पवार की गुगली उनको आखिरी में लाभ दिलाएगी या खाली हाथ रखेगी? उद्धव ठाकरे पूरी तरह से फ्रंट लेकर के खेलते रहे। शरद पवार गुगली में है, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन उद्धव ठाकरे पूरी तरह से जो है फ्रंट फुट पर आकर के खेलने लगे। और उद्धव ठाकरे ने बता दिया कि उनकी रणनीति, राजनीति अब आगे की क्या होने वाली, क्या रास्ता होने वाला, उन्होंने लाइन लंबी खींच दी, BJP के साथ जाने की दोबारा बात रखी नहीं। और उसके बाद में जो कुछ है वो अब चुनाव में पता चलेगा कि उद्धव ठाकरे का क्या होगा। दूसरी बड़ी बात कि जिस तरह से तमाम पार्टियां अगर इस तरह से एकजुट हो गई तो फिर इससे कहीं ना कहीं कार्यकर्ता भी निचले लेवल पर वो स्ट्रांग हो रहा है। और तीसरी बड़ी बात यह है कि अगर इन नेताओं को जेल में डाल दिया, केजरीवाल को जेल में डाल देते हैं, तेजस्वी को जेल में डाल देते हैं, और उसके बाद में हेमंत सोरेन को जेल में डाल देते हैं, हालांकि और बहुत सारे नाम हैं इस लिस्ट के अंदर, अशोक गहलोत के बेटे का नाम है, संजय सिंह अभी जेल में है ही। संजय सिंह को लेकर लेकर एक अच्छी खबर आज ये आई कि आम आदमी पार्टी उनको दोबारा से राज्यसभा सांसद में राज्यसभा सांसद बना रही है, राज्यसभा के अंदर भेज रही है। तो सवाल ये है कि अगर उधर ममता बनर्जी के भतीजे का नाम भी है, तो सवाल ये है कि अगर ये सब ऐसे ही खड़े हो गए तो फिर BJP क्या करेगी? तो फिर नरेंद्र मोदी क्या करेंगे? क्या वो अपने कदम उल्टे खींच लेंगे, अपनी गिनती उल्टी शुरू करेंगे, या वो आगे बढ़कर के रिस्क लेंगे और इन सारे नेताओं को जेल में डाल देंगे? अगर चुनावी दृष्टि से अगर आप देखेंगे तो 99% जो है वो समीकरण ये कहते हैं कि जेल में डालने की तो दूर दूर तक संभावना है ही नहीं। या तो ये है कि इस बात को यहीं की यहीं ठंडे बस्ते में डाल दिया जाए, या फिर चुपचाप उल्टे कदम खींच लिए जाए। लेकिन अगर विपक्ष ने यह काम कुछ समय पहले कर दिया होता तो सोचिए आज तस्वीर क्या होती। और आज विपक्ष अगर ये काम अब कर रहा है तो सोचिए क्या फिर अगला नंबर मायावती जी का होगा जो INDIA गठबंधन में एंट्री मारने जा रही है। सवाल फिर ये भी है। शेयर कीजिए इस खबर को, लोगों तक पहुंचाइए, बहुत बड़ी खबर है। और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में जो बेल आइकन है घंटी उसको जरूर दबाइए, ताकि जैसे ही कोई खबर अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सीधे सबसे पहले आपको मिल सके। अगर ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पर हमारे पेज को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए और इस खबर को शेयर कीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।